गाइज अगर आपने अनअकैडमी पे अभी तक फ्री क्लासेस नहीं ज्वाइन किए हैं तो आप जाके ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आप सभी के लिए वहाँ पे डेली फ्री लाइव टेस्ट, 100 से ज़्यादा free special class, SSB preparation, उसके बाद डेडिकेटेड मतलब होता है कि स्पेशल आपको मतलब अगर कोई डाउट है तो आप वहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल, अनलिमिटेड प्रैक्टिस मिलेंगे वहाँ पे, स्ट्रक्चर कोर्सेज मिलेंगे आपको। इसके साथ साथ आपको एक और चीज़ पता होगा कि NDA कैटेगरी और Airforce XY एक में था, लेकिन अब हम लोग का जो कैटेगरी है NDA अलग हो गया और आपका Airforce XY navy CoastGuard अलग हो गया, ठीक है ना। ये चीज़ आपके लिए एक अच्छा खबर है क्योंकि आप अब तैयारी जो कर सकते हैं सब मतलब सबके लिए अलग अलग, ठीक है ना। अब यहाँ पे अलर्ट Price Hike Soon आप लोग देख सकते हैं NDA के लिए, जिसमें कि आप लोग का जो प्राइस है वो बढ़ने वाला है। तो जितना हो सकेगा आप लोग जाके Subscription या फिर मतलब जो भी है क्लासेस इनरोल कर लीजिए, ठीक है ना। संकल्प 2.0 आ चुका है, देख ही सकते हैं NDA 2021 क्रैश कोर्स है, जिसमें कि 8 सितंबर से स्टार्ट है और 5 नवंबर से ये तक चलेगा, ठीक है ना। ये भी ध्यान रखना है। तो जाइए फटाफट इनरोल कर लीजिए। और यहाँ पे तेजस बैच आ चुके हैं Airforce XY के लिए, जो कि अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर यहाँ पे मिल रहे हैं, आपको तो पता होगा इन एजुकेटर यानी इन सर लोगों के बारे में आपको तो ऑलरेडी पता है, ठीक है ना। तो ये स्टार्ट हम लोग का 8 तारीख से स्टार्ट है, चाहे तो इस बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों बेस्ट बैच है, आपको ये नहीं सोचना कि हमने तेजस ज्वाइन कर लिया ना तो इसमें जाके नहीं देख सकते। एक कोई बैच ज्वाइन करो आप अनअकैडमी पे जितने भी प्लस क्लासेज हैं उसको सबको आप फ्री क्लास देख पाओगे। मतलब आप एक बार पैसा लगाओ और ये नहीं कि आप ये संकल्प के लिए अलग पैसा लगाना है, इसके लिए अलग पैसा लगाना है, ऐसा कुछ नहीं होता। एक पैसा खर्च करो, जितना महीने का लेंगे साल का लेंगे, उसके बाद आपको जितने भी अनअकैडमी में प्लस क्लासेस हैं डिफेंस जो भी क्षेत्र है आपको हर क्लासेस देख पाएंगे, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है ना। तो और एक और ऑफर आ गया, अगर आप 6 महीने का Subscription लेंगे तो 2 महीने फ्री मिलेगा और 2 साल का लेंगे तो 4 महीने फ्री मिलेगा। यहाँ पे आप आराम से साफ साफ देख सकते हो, ठीक है ना गाइस। एक और हम लोग का ऑफर है जो कि आप देख सकते हैं, अगर आप 1 साल का लेंगे तो 12 मतलब 1 साल के लेंगे Subscription तो 1 साल का एसएसबी Subscription आपको बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा, जो कि ये ऑफर आज तक ही रहेगा, 6 सितंबर तक आप देख सकते हैं। सॉरी 6 से 9 है तो आज 9 सितंबर है। अगर आप लोग चाहते हैं लेना तो आप लोग जाके फटाफट इनरोल कर लीजिए, ठीक है ना। तो बस कुछ नहीं करना है, आपको सिलेक्ट करके कोड डाल के जितने महीने का साल का लेना है सिलेक्ट करके कोड डाल के अपना आगे इनरोल करके पेमेंट करके अपना इनरोल कर लेना है।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो मेरा नाम है महेश और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Gyan Jyoti Ashish Tutorial. तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं Navy Airforce से रिलेटेड जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और यहाँ पर देखेंगे पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर ये है। पहला क्वेश्चन ये है कि माइकल फेल्प्स किस खेल से संबंधित है। तो नीचे में आपको चार ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन ए में है cricket, option B billiards, option C शतरंज और ऑप्शन डी में है तैराकी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। डी में हमारे पास क्या है? तैराकी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास second number question. Question number second आपके स्क्रीन के ऊपर है कि अर्जुन पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ। ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ नवासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ अठारह सौ निन्यानवे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकसठ और ऑप्शन डी में उन्नीस सौ संतानवे। तो यहाँ पे भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सी में हमारे पास क्या है? 1961 हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि अर्जुन पुरस्कार 1961 में प्रारंभ हुआ था। ये भी आपको याद रखना होगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास third number question. Question number third आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि ईरानी कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए में है hockey, option B polo, option C cricket और ऑप्शन डी में है फुटबॉल। तो यहाँ पे भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सी में हमारे पास क्या है? क्रिकेट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। ईरानी कप क्रिकेट खेल से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास फोर नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या फोर आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि सानिया मिर्जा निम्नलिखित में से किस खेल के लिए चर्चित है? ऑप्शन ए है athletics, option B lawn tennis, option C में है बास्केटबॉल और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर बी में हमारे पास क्या है? लॉन टेनिस हो जाएगा करेक्ट यानी राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास five number question. Question number five आपके स्क्रीन के ऊपर है कि अपर कट किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए में है बॉक्सिंग और ऑप्शन बी में क्रिकेट, ऑप्शन सी तैराकी और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ए में हमारे पास क्या है? बॉक्सिंग हो जाएगा करेक्ट यानी राइट आंसर, ठीक है। जो अपर कट है वो बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास six number question. Question number six आपके स्क्रीन के ऊपर है कि हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है, यानी जो हॉकी का जादूगर है वो किसे कहते हैं? ऑप्शन ए में है विजय कुमार को, ऑप्शन बी समरेश जंग को, ऑप्शन सी मेजर ध्यानचंद को और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इस पे यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी मेजर ध्यानचंद को, ठीक है। हॉकी का जादूगर किसे कहते हैं? मेजर ध्यानचंद को कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास सेवन नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या सेवन आपके स्क्रीन के ऊपर है कि कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? What is the national sports of Canada? Option A में है baseball, option B ice hockey, option C football और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, यानी आइस हॉकी, जो कनाडा का राष्ट्रीय खेल है वो है आइस हॉकी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास एट नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या एट आपके स्क्रीन के ऊपर है कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? ऑप्शन ए में kabaddi, option B cricket, option C शतरंज और ऑप्शन डी में है हॉकी। तो यहाँ पे एट नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी हॉकी क्या है? भारत का जो राष्ट्रीय खेल क्या है? ये है हॉकी है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना होगा।
आगे बढ़ते हैं हमारे पास नाइन नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या नाइन आपके स्क्रीन के ऊपर है कि कबड्डी खेल का जन्मदाता देश किसे कहा जाता है? जो कबड्डी खेल है उसके जो जन्मदाता है वो कौन से कंट्री है? तो ऑप्शन ए में है चीन, option B Japan, option C Bharat और ऑप्शन डी रूस। तो यहाँ पे भी नाइन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी जो भारत है वो क्या है, कबड्डी के जो कबड्डी खेल है इसके जन्मदाता है अपना देश भारत, ठीक है, यानी right answer option number C हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हमारे पास टेन नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या टेन आपके स्क्रीन के ऊपर है कि क्रिकेट खेल का जन्मदाता देश किस, माने किस देश को कहा जाता है? जो क्रिकेट खेल है उसे किस देश को जन्मदाता यानी कहा जाता है? ऑप्शन ए में है Japan, option B England, option C चीन और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इंग्लैंड हो जाएगा राइट आंसर। जो क्रिकेट खेल है ये इंग्लैंड के जन्मदाता है, ठीक है, यानी जन्मदाता देश इंग्लैंड है, ठीक है। सबसे पहले जो क्रिकेट खेल है ये सबसे पहले इंग्लैंड से ही खेला गया था, तो ये आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास यहाँ पे इलेवन number question. Question number eleven यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन ये कि एटीपी फाइनल टूर्नामेंट 2020 का खिताब किसने जीता है? तो ये सारे क्वेश्चन आपको याद रखने होंगे क्योंकि आ, आपके जो आने वाला जो भी आगामी एग्जाम है इन सभी एग्जाम के लिए इस सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए ये अभी हाल ही में जीत लिया है डेनियल मेदवेदेव ने। किसने? डेनियल मेदवेदेव ने। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जो कि ये रूस से बिलोंग करते हैं। और जो डेनियल मेदवेदेव हैं ये किसको हराए थे? तो ये हराए हैं डोमिनिक थिएम को। किसको? डोमिनिक थिएम को हराए हैं। और जो डोमिनिक थिएम है ये ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते हैं। कहाँ से? ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते हैं। ये आपको याद रखना होगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले एटीपी के बारे में। किसके बारे में? एटीपी के बारे में। तो एटीपी यानी इसकी यहाँ पे फुल फॉर्म क्या होती है? तो फुल फॉर्म आपको यहाँ पे याद रखना होगा एसोसिएशन ऑफ टेनिस परफॉर्म, क्या होता है? एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल, ठीक है। तो इसकी आपका जो इसका फुल फॉर्म है, फुल फॉर्म आपको नोट कर लेना होगा। और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ संतानवे में। कब की गई थी? 1997 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर आपको लंदन यूके में स्थित है। और वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष हैं ये हैं एड्रिया गाउंडेजी, यानी जो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं ये है एड्रिया गाउंडेजी। तो ये भी आपको याद रखना होगा। आगे बढ़ते हैं हमारे पास ट्वेल्व यानी बारह नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या बारह आपके स्क्रीन के ऊपर है कि लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। तो जो लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार है ये अभी हाल ही में सम्मानित की गई है सुधा मूर्ति को। किसको? सुधा मूर्ति को लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास थर्टीन यानी तेरह नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या तेरह आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि एंटोनी एंटोनी ब्लिंकन किस देश के नए विदेश मंत्री बने हैं? तो ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना होगा। तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं अमेरिका के। कहाँ के? अमेरिका के अभी हाल ही में बन गए हैं, ठीक है। इनका नाम क्या है? एंटोनी ब्लिंकस, ब्लिंकन। किस देश के विदेश मंत्री बने हैं? तो अमेरिका के बने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले अमेरिका के बारे में। तो ये आपको उत्तरी अमेरिका यानी कि जो अमेरिका है तो ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है और अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी। वाशिंगटन डीसी अमेरिका की राजधानी है, जबकि करेंसी है अमेरिकी डॉलर, ठीक है। ये भी आपको याद रखना होगा। और अभी राष्ट्रपति जो डोनाल्ड ट्रंप है, लेकिन जनवरी से यानी जनवरी 2021 से अब यानी अमेरिका के जो नए प्रेसिडेंट होंगे ये होंगे जो बाइडेन। कौन होंगे? जो बाइडेन होंगे। आगे बढ़ते हैं हमारे पास 14 यानी 14 नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या 14 आपके स्क्रीन को ऊपर ही कि हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का निधन हुआ है? तो देखिए ये असम के पूर्व मुख्यमंत्री थे। कहाँ के थे? असम के पूर्व मुख्यमंत्री थे, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। और जो तरुण गोगोई है ये 2001 से लेकर, ये आपको डेटा याद रखना होगा, 2000 से एक से लेकर 2015 तक ये असम के यानी जो मुख्यमंत्री के पद पर रहे थे। तो ये भी आपको याद रखना होगा। और अभी इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं असम के बारे में। तो जो असम है इसकी राजधानी क्या है? तो असम की राजधानी है दिसपुर। दिसपुर असम की राजधानी है। मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, जबकि राज्यपाल ये हैं जगदीश मुखी। ये भी आपको याद रखना होगा असम से रिलेटेड सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास 14 यानी 15 नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या 15 आपके स्क्रीन को परे के हाल ही में किस देश ने चंद्रमा के लिए अपना पहला अंतरिक्ष यान चांग ई फाइव लॉन्च किया है? तो देखिए ये अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है चाइना के द्वारा। किसके द्वारा? चाइना के द्वारा अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो सबसे पहले हम चाइना के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चाइना, तो इसकी कैपिटल है बीजिंग। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग है। करेंसी है रेन मिनवी। और वहां के जो प्रेसिडेंट है ये है शी जिनपिंग। तो ये भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे पास 16 यानी 16 नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या 16 आपके स्क्रीन को ऊपर ही है कि हाल ही में किस देश ने 2020 के एपीईसी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? तो देखिए ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना होगा। और ये अभी हाल ही में की गई है मलेशिया के द्वारा। किसके द्वारा? मलेशिया के द्वारा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले एपीईसी के बारे में। किसके बारे में? एपीईसी के बारे में। तो इसकी फुल फॉर्म यहाँ पे बनती है एशियन पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन। इसके शिखर सम्मेलन की मेजबानी मलेशिया ने की है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जान लेते हैं मलेशिया के बारे में। तो मलेशिया की कैपिटल क्या है? कैपिटल है कुआलालंपुर।
कुआलालंपुर मलेशिया की कैपिटल है। करेंसी है मलेशियाई डिग्रड और प्राइम मिनिस्टर हैं वहाँ के मुहिदीन यासीन। ये भी आपको याद रखना होगा मलेशिया से रिलेटेड सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास 17 यानी 17 नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या 17 आपके स्क्रीन को ऊपर है कि हाल ही में महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये कब मनाया गया है? तो देखिए ये भी आपको याद रखना होगा और ये अभी हाल ही में मनाया गया है 25 नवंबर को। कब मनाया गया है? 25 नवंबर को मनाया गया है, ठीक है। और ये दिवस क्यों मनाया जाता है? तो महिलाओं के खिलाफ जो हिंसक यानी उनके उन्मूलन के लिए ये दिवस मनाया जाता है हर एक साल 25 नवंबर को। अब यहाँ पे नवंबर माह के सभी इंपॉर्टेंट डेज को डिस्कस कर लेते हैं। तो 17 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो 17 नवंबर को मनाया गया international students day. International students day ये 17 नवंबर को मनाया गया है, जबकि वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे ये आपको मनाया जाता है 15 अक्टूबर को। कब मनाया जाता है? 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो ये भी आपको याद रखना होगा। और 16 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो 16 नवंबर को मनाया गया है national press day. National press day ये 16 नवंबर को मनाया गया है, जबकि जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ये मनाया जाता है 3 मई को, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना होगा। और 18 नवंबर को मनाया गया है प्राकृतिक चिकित्सा दिवस। तो ये सारे ही डेज आपको यहाँ पे याद रखने होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास 18 यानी 18 नंबर प्रश्न। 18 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन को ऊपर है कि हाल ही में किस बैंक ने कार्डलेस ईएमआई सुविधा की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। किसके द्वारा? आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। यानी इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा। अच्छा, ये जो टर्म लिखा हुआ है ईएमआई, ईएमआई यानी इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो ईएमआई की फुल फॉर्म यहाँ पे आप नोट कर सकते हैं, इक्वेटर्ड मंथली इंस्टॉलमेंट। तो जब आप कोई भी महँगी चीज खरीदते हैं तो उसके जो पैसे होते हैं ये किस्तों में चुकाने पड़ते हैं, तो इसे ही हम कहते हैं ईएमआई भरना। और ये जो आईसीआईसीआई बैंक है ये कार्डलेस ईएमआई सुविधाओं की शुरुआत करने वाला ये पहला बैंक बन गया है, तो ये आपको याद रखना होगा। अब यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जो आईसीआईसीआई बैंक है इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। कब की गई थी? 1994 में इसके जो है स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। और इसके जो चेयरमैन है ये हैं गिरीश चंद्र चतुर्वेदी, जबकि इसके एमडी और सीईओ ये है संदीप बख्शी। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास 19 यानी 19 नंबर प्रश्न।
प्रश्न संख्या 19 आपके स्क्रीन को पढ़े के हाल ही में दुनिया की पहली हाइड्रोजन से संचालित डबल डेकर बस किस देश ने लॉन्च किया है? तो ये अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है स्कॉटलैंड के द्वारा। किसके द्वारा? स्कॉटलैंड के द्वारा, यानी right answer option number B हो जाएगा। तो देखिए डबल डेकर बस, तो ऐसी पहली डबल डेकर बस जो कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन से संचालित होगी और इसे ही लॉन्च किया गया स्कॉटलैंड के द्वारा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्कॉटलैंड के बारे में बात कर लेते हैं। तो स्कॉटलैंड की कैपिटल क्या है? कैपिटल है एडिनबर्थ। स्कॉटलैंड की कैपिटल एडिनबर्थ है। करेंसी क्या है? करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। तो ये भी आपको याद रखना होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास 20 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 20 आपके स्क्रीन के ऊपर ही कि हाल ही में तुंगभद्रा पुरस्कारम महोत्सव का आयोजन यानी जो उद्घाटन है किस राज्य में किया गया है? तो देखिए इसका उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया है आंध्र प्रदेश में। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में किया गया है। अब यहाँ पे हम आंध्र प्रदेश के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो राजधानी क्या है? राजधानी है कुरनूल, अमरावती और एक और राजधानी है विशाखापट्टनम। तो बता दूं कि तीन राजधानियों वाला भारत का ये पहला राज्य बन गया है, तो इसे आपको याद रखना होगा। जबकि मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी। कौन है? जगन मोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, जबकि राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन है। कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन वहां के वर्तमान में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मैं आपको वीडियो का अंत करते करते आपको ये बता दूं कि इस वीडियो की पूरी Pdf फाइल हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम दोनों का लिंक दे दिया गया है, तो वहां से जाके आप सारे वीडियो Pdf फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best, thank you.